हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम आपको कराएंगे class twelfth chapter one relation and function exercise 1.2 का question number first. Important question है, अच्छे से समझेंगे। देखिए, so that the function f R star से लेके आर स्टार तक हमारे पास क्या है, एक फंक्शन है। यानी कि यहाँ पे सीधा लिख देते हैं, फंक्शन क्या हो गया हमारे पास, R star up to R star, यानी कि डोमेन से लेकर कोडोमेन तक हमारे पास क्या है, फंक्शन है। अब देखो आगे इसने क्या बोला है, defined by f of x equals to में वन बाई एक्स। अगर ये आपको समझ नहीं आ रहा ना डोमेन क्या है, कोडोमेन क्या है, तो आप इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देख सकते हो। Exercise 1.2 का इंट्रोडक्शन हमने करवा रखा है, वहाँ से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हमारे पास क्या है function, f of x equals to में फंक्शन है f of x equal to में वन बाई एक्स। अब देखो क्या दिखाना है हमें, is one one, तो यहाँ पे वन वन ही दिखा देते हैं पहले, बाद में ऑन टू दिखाना है ये। तो वन वन के लिए क्या होना चाहिए हमारे पास, यूनिक डोमेन होना चाहिए। क्लियर है। अब एक एरो डायग्राम की हेल्प से आपको मैं समझा देता हूँ। देखो हम यहाँ पे x की जगह वन रखते हैं, तो यहाँ पे ये x, इस x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन। तो ये बन गई हमारे पास एक इमेज वन की। अगर टू रखते हैं यहाँ पे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू। अगर यहाँ पे वन बाई थ्री रखते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाएगी थ्री। तो ये इसकी इमेज बन गई। क्लियर है यहाँ तक। Domain range is different, range is different, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट रेंज आ रही है हमारे पास। So function is, function is one one, ये हमारे पास वन वन हमने यहाँ पे शो कर दिया। लेकिन एनसीईआरटी में बोला है कि इसको आप कैसे दिखाएंगे, किस फॉर्म में दिखाएंगे, f of x equals to में एफ ऑफ वाई, इस फॉर्म में दिखाएंगे। या आप कह सकते हो एक्स इक्वल्स टू में वाई, अगर ये इक्वल नहीं होएगा तो आप ऐसे भी लिख सकते हो f of x not equals to f of y. तो इस फॉर्म में और दिखा देते हैं, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, वन वन वो फंक्शन हो जाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पे हम लेट करेंगे x y belongs to R star. Clear है यहाँ तक, बिल्कुल क्लियर है। अब फंक्शन क्या हमारे पास, ये फंक्शन हमारे पास देखो एक्स और वाई हमारे पास बिलोंग कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे एक्स की जगह वाई रख सकता हूँ, बिल्कुल रख सकता हूँ। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं एफ ऑफ वाई रख दिया हमने यहाँ पे एक्स की जगह इक्वल्स टू में वन बाई वाई, और ये f of x equals to में वन बाई एक्स है। एफ ऑफ वाई हमारे पास किसके इक्वल है, वन बाई वाई के इक्वल है। अगर f of x equals to में एफ ऑफ वाई होएगा तो ये हमारे पास इक्वल हो जाएंगे one by x equals to में वन बाई वाई। तो हमें दिखाना क्या है, एक्स इक्वल्स टू में वाई दिखाना है, तो ये एक्स इक्वल्स टू में वाई हो गई क्रॉस मल्टीप्लाई करके।
तो ये दिखा दिया हमने वन वन। क्लियर है, वन वन समझ में आ गया। तो अब देखिए ऑन टू फंक्शन के लिए, ऑन टू फंक्शन देखो हमारे पास फंक्शन क्या है यहाँ पे, f of x equals to one by x. Onto के लिए क्या होता है हमारे पास, रेंज इक्वल्स टू में कोडोमेन। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब देखो यहाँ पे हमारे पास फंक्शन है f of x equal to में वन बाई एक्स। हम इसको कैसे दिखाएंगे, f of x equals to में वाई। ये हमारे पास एन सी ई आर टी में ऐसे सेटिस्फाई करके दिखाना होगा, तभी हमारे पास क्या होएगा, ये ऑन टू होएगा। अब एक एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पे, एरो डायग्राम की हेल्प से समझा देता हूँ मैं आपको। देखो यहाँ पे हम एक्स की जगह वन रखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास, वन, टू रखेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा, थ्री रखेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे वन बाई थ्री आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे ये सभी क्या बना रहे हैं, इमेज बना रहे हैं। अब ये भी तो एक पर इमेज बना रहा है ना वन के, वन वन के साथ और वन बाई टू टू के साथ। अगर देखो यहाँ पे प्री इमेज बन रही है सभी की एक एक, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो होएगा वो क्या होएगा, ऑन टू होएगा। क्लियर है यहाँ तक। अब देखो यहाँ पे हम लेट करेंगे वाई जो हमारे पास किससे बिलोंग करेगा, आर स्टार से। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब यहाँ पे f of y equals to one by x कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। यहाँ से एक्स आ गया हमारे पास वन बाई वाई के इक्वल। अब देखो ये जो एक्स की वैल्यू है वन बाई वाई, ये हम यहाँ पे उठा के रख देंगे, one by y equals to में वन बाई एक्स। यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, एक्स इक्वल्स टू में वाई, और हमने यही शो करना होता है f of x equals to में वाई एन सी ई आर टी के लिए। तो हम कह सकते हैं ये क्या हमारे पास ऑन टू फंक्शन है। यहाँ पे लिख देंगे this is, this is onto function. अब इसने लास्ट में देखो क्या बोला हमारे पास, लास्ट में बोला है इसने is the result true if the domain R star is replaced by natural numbers with codomain being same. देखो इसने बोला कि जो कोडोमेन है वो सेम हो और यहाँ पे ये जो रिप्लेस कर दिया जाए वो किसके द्वारा, नेचुरल नंबर्स के द्वारा। तो ये रिजल्ट सही होएगा क्या, ये ऑन टू फंक्शन भी होगा या वन वन फंक्शन ही होगा ओनली। तो देखो एक एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ये एरो डायग्राम हो गया one two three four. Function क्या है हमारे पास, f of x equals to में वन बाई एक्स, और इस साइड हमने ले लिया। अगर वन रखेंगे यहाँ पे तो ये आ गया वन, टू रखेंगे तो वन बाई टू, थ्री रखेंगे तो वन बाई थ्री, और फोर रखेंगे यहाँ पे तो ये आ जाएगा हमारे पास वन बाई फोर। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब देखो ये एक एक इमेज बना रहे हैं, बिल्कुल बना रहे हैं।
अब यहाँ पे देखो इसने बोला है यहाँ पे अगर कोडोमेन तो हम यहाँ पे सेम रखें और जो यहाँ पे ओनली नेचुरल नंबर आ सकते हैं, यहाँ पे रियल नंबर्स नहीं आएंगे, तो यह क्या ट्रू है? देखो वन वन फंक्शन तो बन रहा है यहाँ पे हमारे पास, वन वन फंक्शन बन रहा है क्योंकि यहाँ पे सिंगल सिंगल इमेज बन रही है हर एक, यहाँ पे जो वन टू थ्री फोर एलिमेंट है यहाँ पे हर एक सिंगल इमेज बन रही है। लेकिन क्या ये यहाँ पे ऑन टू फंक्शन के लिए सेटिस्फाई करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि देखो यहाँ पे जो रियल नंबर्स हैं ये वन बाई टू ये रियल नंबर्स हैं, ये यहाँ पे क्या पता रूट थ्री भी आ जाए। अब रूट थ्री की प्री इमेज थोड़ी बन रही है यहाँ पे, नहीं बन रही ना। अब यहाँ पे इसकी प्री इमेज क्या पता वन बाई टू बने, यहाँ पे हम कुछ भी रख के देखेंगे तो वो क्या पता रियल नंबर्स यहाँ पे नेचुरल नंबर्स आए ही ना, रियल नंबर्स आए। तो कहने का मतलब यहाँ पे क्या है, ये नेचुरल नंबर्स के लिए सेटिस्फाई नहीं करेगा ऑन टू फंक्शन में। वन वन फंक्शन सेटिस्फाई कर जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन ऑन टू फंक्शन में ये बात सेटिस्फाई नहीं करेगी। तो ये था हमारे पास question number first. I hope आपको अच्छे समझ में आया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अदरवाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching, have a nice day.